हेलो बच्चों, सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। I hope आप सब लोग बढ़िया हैं और अच्छी तरह से और मन लगा के पढ़ाई भी कर रहे हैं। तो आपको याद होगा बच्चों, आज हम लोग किसकी बात करने वाले हैं? डाउट्स। तो जैव अणु कंप्लीट हो चुका है बच्चों, और जैव अणु से संबंधित जितने भी डाउट्स हैं आज हम उसकी बात करेंगे। सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग भाई। तो अच्छी तरह से रिवाइज करे हो कि नहीं करे हो भाई? बायोमोलिक्यूल्स, जैव अणु अच्छी तरह से पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं हम लोग? हम्म, अरे बढ़िया है भाई हम, आप बताइए की हालचाल है भाई? तो जैव अणु के आज हम डाउट्स करेंगे भाई। ठीक है भाई, चलो सबसे पहली चीज, एक चीज सबसे पहले था सर कंपेटिटिव इनहिबिशन और उसमें कैसे केएम और वो वाला सिस्टम, इधर ध्यान देंगे बच्चों। देखो भाई, प्रतिस्पर्धा संदमन और अप्रतिस्पर्धा संदमन यानी नॉन कंपेटिटिव इनहिबिशन। तो ध्यान से समझना भाई, जब हम प्रतिस्पर्धा संदमन की बात करते हैं, सुन लेंगे, जब हम प्रतिस्पर्धा संदमन की बात करते हैं तो प्रतिस्पर्धा संदमन में मैंने आपको बताया था कि ज्यादा सबस्ट्रेट, अभिकारक की सांद्रता, सबस्ट्रेट की सांद्रता बढ़ाकर हम क्या कर सकते हैं, सबस्ट्रेट की सांद्रता बढ़ाकर हम इस संदमन को कम कर सकते हैं। तो जब आप सबस्ट्रेट की सांद्रता बढ़ाओगे बच्चों, तो सबस्ट्रेट की सांद्रता बढ़ेगी तो केएम का मान भी तो बढ़ेगा भाई, क्योंकि केएम किसके समानुपाती होता है? एस। केएम किसके समानुपाती होता है? एस के समान होता है ना। तो अभिकारक की सांद्रता बढ़ाओगे तो केएम का मान भी बढ़ेगा। तो प्रतिस्पर्धा संदमन में इसलिए केएम का मान बढ़ता है, और केएम का मान बढ़ जाएगा, संदमन रुक जाएगा, तो केएम वी मैक्स क्या होगा? सेम। ठीक है। और नॉन कंपेटिटिव इनहिबिशन में तो अभिकारक, अभिकारक जुड़ ही नहीं पाता, तो केएम तो मान्य ही नहीं है, और वी मैक्स का मान क्या हो जाएगा? कम, क्योंकि संदमन हो रहा है ना। नॉन कंपेटिटिव इनहिबिशन में संदमन होगा, संदमन होगा तो अभिक्रिया की दर घटेगी, घटेगी मतलब वी मैक्स का मान कम हो जाएगा।
ठीक है भाई, चलो ये तो बता दिया मैंने आपको। अब क्या है भाई, कार्बोहाइड्रेट उपापचय का नियमन कौन करता है? हार्मोन्स करते हैं, वो तो हार्मोन्स वाले चैप्टर में पढ़ेंगे ना। कार्बोहाइड्रेट उपापचय का नियमन इंसुलिन और ग्लूकागॉन हार्मोन्स करते हैं। अभी कहां आएगा वो, तो हार्मोन्स वाले में आएगा। वी मैक्स का मतलब है अधिकतम अभिक्रिया की दर। अभिक्रिया की दर जब अधिकतम होती है उसे वी मैक्स कहते हैं। सल्फा ड्रग्स क्या होता है सुन लो। सल्फा ड्रग्स क्या होता है बच्चों? जीवाणु है, जीवाणु में फोलिक अम्ल निर्मित होता है। जीवाणु फोलिक अम्ल का निर्माण करता है अपनी वृद्धि के लिए। तो फोलिक अम्ल का संदमन करने के लिए हम लोग सल्फा ड्रग्स का प्रयोग करते हैं। ठीक है, शैपेरॉन्स, ओके, एक टर्म है भाई शैपेरॉन्स क्या होते हैं? मैंने बताया था शैपेरॉन्स ऐसे विशिष्ट प्रोटीन होते हैं जो दूसरे अन्य प्रोटीन्स के फोल्डिंग में काम करते हैं। तो ऐसे प्रोटीन्स, ऐसे विशिष्ट प्रोटीन्स जो अन्य प्रोटीन्स को फोल्ड करने में मदद करें, उनको शैपेरॉन्स कहते हैं। इस चैप्टर से कितने सवाल आते हैं? इस चैप्टर से जैव अणु से दो से तीन प्रश्न आएंगे नीट में। दो से तीन प्रश्न नीट में इस चैप्टर से आते हैं। केएम किस पर निर्भर करता है भाई? केएम किस पे निर्भर करता है? केएम अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर करेगा ना बेटा। केएम किस पर निर्भर करेगा? अभिकारक की सांद्रता पर। ठीक है, किसकी संरचना? अच्छा, इंसुलिन। इंसुलिन में दो पेप्टाइड श्रृंखलाएं होती हैं बच्चों। इंसुलिन जो होता है उसमें दो पेप्टाइड श्रृंखलाएं होती हैं। दो पेप्टाइड श्रृंखला, एक ए पेप्टाइड श्रृंखला, एक बी पेप्टाइड श्रृंखला। इसमें 21 अमीनो अम्ल होते हैं, इसमें 30 अमीनो अम्ल होते हैं, मतलब कुल कितने? इक्यावन अमीनो अम्ल हैं, और वो आपस में डाइसल्फाइड बंध के द्वारा जुड़े होते हैं। तो इंसुलिन इक्यावन अमीनो अम्ल से बना होता है, इक्यावन अमीनो अम्ल से दो पेप्टाइड श्रृंखला होती है, ए पेप्टाइड बी पेप्टाइड दोनों के मध्य डाइसल्फाइड बंध होते हैं। ए पेप्टाइड में 21 अमीनो अम्ल, बी पेप्टाइड में 30 अमीनो अम्ल। अनकपटिटिव क्या है बेटा ये? अनकंपेटिटिव बता दिया ना बेटा। ठीक है, इंसुलिन में तीन डाइसल्फाइड बंध है भाई, बिल्कुल ये मैं बता दूंगा। टायरोसिन का स्ट्रक्चर बताया हुआ है यार, वापस आप तो वही चीज, टायरोसिन के संरचना में क्या प्रॉब्लम है भाई?
ये बताया था टायरोसिन का स्ट्रक्चर NH2 होगा, C alpha C O O H H ये तो सभी में मिलेगा, ये तो सभी में मिलेगा। फिर मैंने बताया था टायरोसिन में आर समूह में ये बेंजीन समूह होता है, ये टायरोसिन की संरचना है भाई। ये किस अमीनो अम्ल की संरचना है? टायरोसिन। जो मैंने बता दिया बेटा, संरचना वापस पूछने का क्या फायदा है। माल्टोस की सं... फॉस्फोलिपिड्स बताया था भाई, फॉस्फोलिपिड्स में क्या होगा? फॉस्फोलिपिड में मैंने बताया था क्या होगा? ग्लिसरॉल। अल्कोहल कौन सी होगी? ग्लिसरॉल। ये रहा ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल के साथ दो एस्टर बंद, दो वसीय अम्ल बनाएँगे, वसीय अम्ल वन, वसीय अम्ल दो, फिर एक फॉस्फेट समूह होगा और एक नाइट्रोजन यौगिक होता है। ये एक फॉस्फोलिपिड की संरचना है भाई। फॉस्फोलिपिड में ग्लिसरॉल अल्कोहल है आपके पास, और ग्लिसरॉल के अलावा दो वसीय अम्ल हैं, एक फॉस्फेट समूह और नाइट्रोजन कंपाउंड। और जो लेसिथिन होता है, जो फॉस्फोलिपिड याद रखना है, इसमें नाइट्रोजन यौगिक कौन सा होता है? कोलीन। नाइट्रोजन यौगिक कौन सा होगा? Choline. N C H three C H three C H three. ठीक है भाई। लाइगेसेस क्या होती हैं? लाइगेसेस वो एंजाइम्स होती हैं जो बंध जोड़ती हैं। बंध जोड़ने वाली एंजाइम्स को हम क्या कहते हैं? लाइगेसेस। एनोमेरिक कार्बन कौन सा होता है? एनोमेरिक कार्बन जो है वो क्रियात्मक समूह वाला कार्बन है भाई, जो फंक्शनल ग्रुप है, एल्डिहाइड समूह वाला कार्बन, कीटोन समूह वाला कार्बन एनोमेरिक कार्बन होता है। ठीक है भाई। डी फॉर्म और एल फॉर्म आप केमिस्ट्री में पढ़ोगे, मैंने बता दिया था सिर्फ प्राकृतिक रूप से जो अमीनो अम्ल है वो एल रूप में पाए जाएँगे, प्राकृतिक रूप से जो शर्करा है वो डी रूप में पाई जाएँगी। डी और एल रूप क्या होते हैं ये स्टीरियो केमिस्ट्री में आप पढ़ लोगे। मैंने बताया था एनसीईआरटी में 21 अमीनो अम्ल तो बता दिया ना। ये क्वेश्चन आप लोग, ये कोई क्वेश्चन आएगा क्या आपके पास कि सर प्राकृतिक अमीनो अम्ल कितने हैं, 20 और 21, उसमें से एक चयन करना पड़ेगा क्या? नहीं, 20 ही आंसर करना। 21वां अमीनो अम्ल कौन सा होता है मैंने बता दिया। इस पर कोई नीट प्रश्न नहीं बनाएगा कि 20 है या 21 है। एनसीईआरटी में एक जगह 20 दे रखा है, एक जगह 21 दे रखा है। 21वां अमीनो अम्ल मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन इस पर प्रश्न नहीं आएगा जिसमें आपको चयन करना पड़ेगा कि 20 करें या 21 करें। ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके लाइब्रेरी में डाले हुए हैं बच्चों, आपके लाइब्रेरी में चेक करना जाकर, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जैव अणु के डाल रखे हैं।
एंजाइम एक्सोथर्मिक थोड़ी होता है यार, एक्सोथर्मिक एक अभिक्रिया होती है बच्चों। एक्सोथर्मिक एक अभिक्रिया होती है जिसमें ऊर्जा निकलती है, रिलीज होती है। वैक्स क्या होता है? वैक्स भी वसा के समान ही यौगिक है। वैक्स भी एक एस्टर है जो अल्कोहल और वसीय अम्ल से बनता है। तो वसीय अम्ल और अल्कोहल से जो एस्टर बनता है वो वैक्स है, मोम, और वो जल विरोधी होता है। तो ज-, कहां, जहाँ कहीं भी आप जल विरोधी यौगिक चाहते हैं वहाँ पर वैक्स का यूज किया जाता है। ठीक है, काइटिन ब्रांच्ड या अनब्रांच्ड? अनब्रांच्ड होता है, अशाखित। काइटिन क्या होता है भाई? अशाखित होता है। काइटिन की जो संरचना है मैंने बताया था, एक तो ये होमोपॉलीसैकेराइड होता है, समबहुलक होमोपॉलीसैकेराइड है, याद रखना अनब्रांच्ड होता है, अशाखित है, और इसमें एक विशिष्ट प्रकार की शर्करा होती है, विशिष्ट प्रकार की शर्करा होती है जिसे हम कहते हैं अमीनो शर्करा। अमीनो का मतलब है उसमें अमीनो समूह, नाइट्रोजन यौगिक अलग से होगा, और उसका नाम था नाग, एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन। ये विशिष्ट अमीनो शर्करा जो है वो काइटिन है। लाइजोजाइम एचसीएल में मर्त, लाइजोजाइम एंजाइम है, लार में होती है बच्चों। ठीक है, केएम क्या है बच्चों? आप केएम का तो सिस्टम देखो बच्चों, अगर आप डाउट्स का मतलब ये थोड़ी है कि आप पूछोगे जो एक टर्म ही आपको नहीं पता बच्चों। केएम तो फिर क्लास अटेंड ही नहीं की है ना बच्चों आप लोगों ने। अगर आप ये पूछो सर केएम क्या होता है, तो बेटा फिर क्लास अटेंड ही नहीं की। केएम का मतलब क्या होता है? केएम अभिकारक की वो सांद्रता होती है जिस पर आधे एंजाइम के सक्रिय स्थल भरे होते हैं। ये मेरे पास एक एंजाइम है, ये एंजाइम का सक्रिय स्थल है, बताया था। इस सक्रिय स्थल पर कौन जुड़ता है? एंजाइम के सक्रिय स्थल पर कौन जुड़ता है भाई? एंजाइम के सक्रिय स्थल पर क्रियाधार अभिकारक जुड़ता है, जुड़ता है अभिकारक। फिर केएम हमें पता है, केएम का मतलब क्या है? ये कांस्टेंट है। केएम का मतलब है माइकलिस मेंटेन कांस्टेंट है, इसके मान को नियत कर सकते हैं ना, फिक्स कर सकते हैं क्योंकि ये कांस्टेंट है। तो वैज्ञानिकों ने कहा केएम केएम क्या होता है? केएम अभिकारक की वो सांद्रता होती है जिस पर एंजाइम के आधे सक्रिय स्थल भर जाते हैं। तो केएम किसके समानुपाती है? अभिकारक के। केएम अभिकारक की वो सांद्रता है जिस पर एंजाइम के आधे सक्रिय स्थल भर जाते हैं। बताया था मैंने, मैंने कहा अगर एक लाख अभिकारक, एक लाख अभिकारक एंजाइम के सक्रिय स्थल को पूरा भरने के लिए चाहिए तो केएम का मान मैंने आपको बताया था कितना हो जाएगा, पचास हजार, क्योंकि केएम जो है वो अभिकारक की वो सांद्रता है जिस पर एंजाइम के आधे सक्रिय स्थल हो जाते हैं। आधे सक्रिय स्थल हो जाएँगे मतलब अभिक्रिया की दर भी अधिकतम की आधी हो जाती है। ठीक है, राइट हैंडेड हेलिक्स का मतलब, राइट हैंडेड हेलिक्स का मतलब सही है। राइट हैंडेड मैंने कहा था क्लॉकवाइज दिशा में, जब किसी को भी आप क्लॉकवाइज दिशा में घुमाते हो, ठीक है, हेलिक्स का मतलब घुमा हुआ है, कुंडलित संरचना है। अगर उस कुंडलित संरचना को आप क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा में घुमा रहे हो तो वो अल्फा हेलिक्स है, और अगर एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहे हो तो वो बीटा है। प्रोलीन अमीनो अम्ल मैं बता चुका हूँ, प्रोलीन अमीनो अम्ल होता है वो वास्तव, वो एक इमीनो अम्ल है। क्यों है? हर अमीनो अम्ल में क्या होता है भाई? हर अमीनो अम्ल की संरचना कुछ इस प्रकार से होती है। एक अमाइनो समूह होता है, एक एसिडिक समूह एच, हर अमीनो एसिड में। प्रोलीन जो है उसमें प्रॉब्लम क्या है? प्रोलीन का जो ये NH2 समूह है, प्रोलीन का जो ये NH2 समूह है वो एक वलय संरचना में पाया जाता है। प्रोलीन का जो NH2 समूह है वो इस समूह या इस वलय समूह में पाया जाता है, इसलिए अच्छी तरह से पेप्टाइड बंध नहीं बना सकता। ठीक है, इसीलिए हम प्रोलीन को इमीनो अम्ल भी कहते हैं, क्योंकि इसमें सही अमाइनो समूह नहीं है, नाइट्रोजन जो है वो वलय रूपी संरचना में है। नाइट्रोजन बेस मैंने कहा था, नाइट्रोजन बेस जो है वो मैं आणविक जैविकी में बताऊँगा। ठीक है, एंजाइम सबस्ट्रेट काइनेटिक्स का ग्राफ, एंजाइम सबस्ट्रेट काइनेटिक्स का ग्राफ किसके बीच में बनाया जाता है? अभिकारक सांद्रता और अभिक्रिया की दर के मध्य। सबसे पहली चीज आपको पता होनी चाहिए, V का मतलब है अभिक्रिया की दर और S का मतलब है अभिकारक की सांद्रता। तो अभिक्रिया की दर और अभिकारक सांद्रता के बीच में क्या बनता है भाई? ग्राफ बनता है। और ये ग्राफ होता कैसा है? ये ग्राफ होता है आयताकार अतिपरवलय।
तो आयताकार अति परवलय, सबसे पहला सवाल जो आ सकता है कि एंजाइम सबस्ट्रेट काइनेटिक्स का जो ग्राफ होता है, एंजाइम सबस्ट्रेट काइनेटिक्स का जो ग्राफ है वो किस प्रकार का होगा? आयताकार अति परवलय होगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि शुरुआत में जैसे जैसे अभिकारक की सांद्रता बढ़ेगी, जैसे जैसे अभिकारक की सांद्रता बढ़ेगी वैसे वैसे अभिक्रिया की दर बढ़ेगी, जैसे जैसे अभिक्रिया की सांद्रता बढ़ेगी वैसे वैसे अभिक्रिया की दर बढ़ेगी। क्यों होगा ऐसा? ऐसा क्यों होगा? क्योंकि जैसे जैसे अभिकारक की सांद्रता बढ़ेगी वैसे वैसे एंजाइम के सक्रिय स्थल अभिकारक से भरेंगे और वैसे वैसे अभिक्रिया की दर बढ़ेगी, क्योंकि एंजाइम सबस्ट्रेट को उत्पादक में परिवर्तित करेंगे। कब तक होगा ये? कब तक होगा? जब तक एंजाइम के सक्रिय स्थल पूरे नहीं भर जाते। एंजाइम के सक्रिय स्थल जैसे ही पूरे भर जाएँगे अभिक्रिया की दर अधिकतम हो जाएगी। वी मैक्स का मतलब है अभिक्रिया की दर अधिकतम हो जाएगी। हो गई अधिकतम, एंजाइम के सक्रिय स्थल भी पूरे भर गए। अब आप कितना भी अभिकारक बढ़ाओ, कितना भी अभिकारक की सांद्रता बढ़ा दो, अभिक्रिया की दर पर कोई प्रभाव नहीं आएगा, क्योंकि अभिक्रिया की दर अधिकतम हो चुकी है और एंजाइम संतृप्त हो चुकी है। ठीक है भाई, तो ये आपका ईएस जो एंजाइम सबस्ट्रेट काइनेटिक्स का ग्राफ था वो बता दिया। प्यूरिन्स और पिरिमिडीन्स मैंने बता रखा है, अगर आप सुनना ही नहीं चाहते हो बच्चों तो मैं कुछ नहीं कर सकता। प्यूरिन्स और पिरिमिडीन्स डीएनए में पढ़ेंगे अपन, और न्यूक्लिक अम्ल मैंने बताया था कि हम आणविक जैविकी में पढ़ेंगे। ठीक है। अरे एंजाइम का बेस्ट पीएच क्या है? अरे हर एंजाइम का अलग अलग पीएच होता है, हर एंजाइम अलग अलग पीएच मान पे काम करेगी ना, हर एंजाइम अलग अलग तापमान पे काम करेगी, लेकिन एंजाइम जो बेस्ट तापमान पर काम करती है वो होता है 20 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड। 20 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य एंजाइम सबसे बेहतर काम करती है। ठीक है। एनोमर्स क्या होते हैं? क्रियात्मक समूह जो होता है, क्रियात्मक समूह में H और OH जब आप चेंज कर देते हो एनोमेरिक कार्बन पर तो एनोमर्स बनते हैं। यार सुक्रोज की संरचना जाननी है आप लोगों को, आओ। ठीक है, सुक्रोज में क्या होता है, आ जाओ।
किस तरह का ग्लूकोज बनाया ये? किस तरह से कोर्स किए, किस तरह का है भाई? किस तरह का ग्लूकोज है? अल्फा है या बीटा है? अरे अल्फा है या बीटा है? पहला कार्बन, ये एनोमेरिक कार्बन है, एच ऊपर है, OH नीचे है। कौन सा ग्लूकोज है ये? अल्फा ग्लूकोज है। कौन सा ग्लूकोज है? अल्फा। ठीक है, ये रहा फ्रक्टोज। क्या संरचना है? ये रही फ्रक्टोज की, ये फ्रक्टोज है। अब इधर देखो, यहां से OH हटाओ और यहां से H हटाओ, अब बन जाएगा आपके पास ये फ्यूरेनोज रूप है भाई फ्रक्टोज का। अब बन गया स्ट्रक्चर। अब बना लोगे सुक्रोज की संरचना भाई, अब तो बना लोगे। ये रहा फ्रक्टोज, ये रहा ग्लूकोज, यहां से OH, यहां से H हटाया, जल का अणु माइनस किया और आपके पास संरचना बन गई सुक्रोज की। इसलिए मैंने आसानी से बता दिया था, अल्फा का ग्लूकोज का फर्स्ट कार्बन फ्रक्टोज के दूसरे कार्बन से बंध बनाता है। पैराफिन वैक्स एक प्रकार का वैक्स होता है भाई, पैराफिन वैक्स एक प्रकार का वैक्स है बिल्कुल। को फैक्टर का मेटल आयन, अरे को फैक्ट मेटल आयन को फैक्टर का उदाहरण है भाई। डाइसल्फाइड बंध बनाने में कौन काम करते हैं? डाइसल्फाइड बॉन्ड बनाने में मीथियोनिन और सिस्टीन अमीनो अम्ल होते हैं। सिस्टीन में सल्फर होता है, मीथियोनिन में सल्फर होता है, तो सिस्टीन और मीथियोनिन के कारण डाइसल्फाइड बंध बनते हैं।
बेसिक अमीनो अम्ल को बेसिक पीएच में रखने पर क्या होगा? अरे एक अमीनो अम्ल तीन अमीनो अम्ल होते हैं, तीन बेसिक अमीनो अम्ल होते हैं, तीनों कोई ज्यादा क्षारीय होता है, कोई कम क्षारीय होता है, ऐसे कैसे निकाल लोगे आंसर आप? प्रोस्टाग्लैंडिन्स क्या काम करता है? प्रोस्टाग्लैंडिन्स चिकनी पेशियों में संकुचन उत्पन्न करता है। ठीक है, काइटिन के बारे में बता दिया है। एक ही देखो बच्चों, हजारों की संख्या में स्टूडेंट्स हैं, उसमें एक स्टूडेंट अगर 50 बार कमेंट करेगा तो बाकी सारे कमेंट्स मैं देख भी नहीं पाऊंगा बच्चों। एचएसपी हीट शॉक प्रोटीन शैपेरॉन का उदाहरण था, बता चुका हूं। सेरिब्रोसाइड और गैलेक्टोसाइड्स, गैंग्लियोसाइड्स और सेरेब्रियोसाइड्स ग्लाइकोलिपिड्स के उदाहरण हैं, तंत्रिका तंत्र में पाए जाते हैं। लाइसिन क्षारीय अमीनो अम्ल होता है, बताया था ना, आर्जिनिन, लाइसिन, हिस्टिडीन। जंतु सीमेंट किसे कहा जाता है? जंतु सीमेंट कोलेजन को कहा जाता है। जंतु सीमेंट किसे कहा जाता है? कोलेजन को। पहला अच्छा प्रश्न पूछा है किसी ने। बच्चों आप लोग वही चीजें पूछ रहे हो जो अपन क्लास में पढ़ चुके हैं और समझ चुके हैं बच्चों। इष्टतम तापमान, इष्टतम पीएच का मतलब है उस पीएच या उस तापमान को इष्टतम पीएच या इष्टतम तापमान कहते हैं जिस पर एंजाइम की क्रिया सबसे बेहतर हो। यह आपके पास ग्राफ है, यह पीएच और तापमान है, यहां पर एंजाइम क्रिया है, यहां पर एंजाइम वाई एक्सिस पर एंजाइम क्रिया है, यहां पर पीएच और तापमान है। ग्राफ कैसा था? ऐसा। इसका मतलब यहां पर देखो, यहां पर यह मान है जिस पर एंजाइम क्रिया सर्वाधिक है, यहां पर क्रिया क्या है? सर्वाधिक है, यह सर्वाधिक क्रिया है। तो सर्वाधिक क्रिया जिस पीएच या तापमान पर होगी, जिस पीएच या तापमान पर एंजाइम की क्रिया सर्वाधिक होगी, उसी को हम इष्टतम पीएच या तापमान कहते हैं। अंग्रेजी में कहते हैं इसको ऑप्टिमम पीएच या टेम्परेचर। तो जिस पीएच या जिस तापमान पर एंजाइम की क्रिया सर्वाधिक होती है उसे हम इष्टतम कहते हैं। जिस पीएच या जिस तापमान पर एंजाइम की क्रिया सर्वाधिक होगी, उसे हम इष्टतम पीएच या इष्टतम तापमान कहते हैं। इस चैप्टर से बताया था मैंने आपको, सुन, मैंने नहीं बताया शुरुआत में बच्चों, इस चैप्टर से दो या तीन प्रश्न आते हैं नीट में। अब एक स्टूडेंट है, आप सुनो, मैंने आपको यह पहले ही बता दिया कि इस चैप्टर से दो या तीन प्रश्न नीट में आएँगे, फिर भी एक जने आप में से एक स्टूडेंट है वो पचास बार वही कमेंट कर रहा है, सर इससे कितने सवाल आएँगे नीट में। तो बच्चों ऐसे तो जो क्वेश्चन तो ढंग से पूछना चाहता है वो भी नहीं पूछ पाएगा। अगर आप एक कमेंट को सौ बार करोगे बेटा और वही चीज जो मैं बता चुका हूं, उससे क्या फायदा होगा। तीन सिस्टीन और अच्छा ये अच्छा है, इधर सुनो भाई, ये सिस्टीन जो होता है ना, जब दो सिस्टीन, दो सिस्टीन आपस में सल्फर के द्वारा जुड़ते हैं तो उसको सिस्टीन कहते हैं। सुनना, ये जो सिस्टीन है, सिस्टीन में सल्फर पाया जाता है। अब आप दो सिस्टीन को सल्फर से जोड़ दो, दो सिस्टीन अमीनो अम्ल को सल्फर से जोड़ दोगे, तब उसे क्या कहेंगे? सिस्टाइन कहेंगे। तब उसे क्या कहेंगे? सिस्टाइन कहेंगे भाई। अच्छा, कौन से अमीनो अम्ल, कौन से अमीनो अम्ल प्रोटीन संश्लेषण में प्रयुक्त नहीं होते? अच्छा क्वेश्चन है। कौन से अमीनो अम्ल होते हैं जो प्रोटीन में, बहुत सारे होते हैं बच्चों, जैसे आपके पास ऑर्निथीन होता है, सिट्रुलिन होता है, एक गाबा होता है, गामा अमीनो ब्यूटायरिक अम्ल, ठीक है, ये कुछ अमीनो अम्ल हैं और ये ऐसे अमीनो अम्ल होते हैं जो प्रोटीन संश्लेषण में प्रयुक्त नहीं होते। तो ऐसे अमीनो अम्ल जो प्रोटीन संश्लेषण में प्रयुक्त नहीं होते उनके ये नाम हैं। ये आगे पढ़ते हैं हम, जब अपन यूरिया चक्र पढ़ेंगे, यूरिया चक्र में हम ऑर्निथीन सिट्रुलिन के बारे में पढ़ेंगे। जब हम तंत्रिका तंत्र पढ़ेंगे, तंत्रिका तंत्र में न्यूरोट्रांसमीटर पढ़ेंगे तो ये गाबा की बात करेंगे। ठीक है भाई, तो उसमें हम पढ़ लेंगे ये चीज। तो ये ऐसे अमीनो अम्ल हैं जो प्रोटीन संश्लेषण में प्रयुक्त नहीं होते। हां, प्राकृतिक अमीनो अम्ल हैं ये, लेकिन प्राकृतिक का मतलब है कि ये प्रोटीन संश्लेषण में प्रयुक्त नहीं होते। अरे फोलिक अम्ल एक प्रकार का विटामिन बी होता है। प्रो फोलिक अम्ल एक प्रकार का विटामिन बी संकुल है जो जीवाणु में वृद्धि के लिए चाहिए।
रुबिस्को एंजाइम है, प्रकाश संश्लेषण में काम करती है। रुबिस्को एक एंजाइम है जो प्रकाश संश्लेषण में काम करती है। प्रकाश संश्लेषण में पढ़ेंगे ना उसके बारे में अपन। जो बालों में कैरेटिन होता है, कैरेटिन की द्वितीयक संरचना अल्फा हेलिक्स की होती है भाई, अल्फा हेलिक्स की। आर्थ्रोपोडा में जो काइटिन है वो किसके बहुलीकरण से बनता है? बता तो दिया, N acetyl glucosamine. N acetyl glucosamine जो है वो एक शर्करा है, उसके बहुलीकरण से काइटिन बनता है। कैटलिस्ट और एंजाइम के बारे में अंतर मैंने क्लास में भी बता दिया था, आप वीडियो ही नहीं देखते हैं, क्लास ही अटेंड नहीं करोगे बच्चों तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। आप आधे 90% प्रश्न वो हैं जो हमने क्लास में डिस्कस किए हैं, मैंने टॉपिक समझा रखे हैं। अगर आपने वो टॉपिक नहीं समझे, वीडियो ही नहीं देखा है बच्चों, तो बहुत प्रॉब्लम आएगी आप लोगों को। कैटलिस्ट और एंजाइम में मैंने बताया था दो अंतर हैं। पहला मैंने बताया था कि जो एंजाइम होती है वो 20 से 35 डिग्री कम तापमान पर काम करती है। जो केमिस्ट्री में आप कैटलिस्ट यूज करते हो वो बहुत अधिक तापमान पर काम करते हैं। दूसरा, जो केमिस्ट्री में कैटलिस्ट होते हैं वो अभिक्रिया की दर को बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। एंजाइम्स जो होती हैं वो अभिक्रिया की दर को बढ़ा देती हैं। कॉन्कावेलिन क्या होता है? कॉन्कावेलिन एक तरह का लेक्टिन है। लेक्टिन का मतलब एक ऐसा प्रोटीन है जो शर्करा से जुड़ जाता है। किन एंजाइम में आयरन होता है? पेरोक्सीडेसेस और कैटालेसेस एंजाइम्स हैं जिसमें आयरन मिलता है। ठीक है। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट अलग अलग होगा भाई, हर अमीनो अम्ल के लिए समविभव बिंदु अलग अलग होगा, उसका कोई एक मान थोड़ी होता है, एक मान नहीं होगा उसका। हर अमीनो अम्ल के लिए समविभव बिंदु आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट अलग अलग होता है। सरलतम अमीनो अम्ल ग्लाइसिन। होलो एंजाइम को ही एलो एंजाइम कह सकते हो। सेल्यूलोज की इकाई, सेल्यूलोज की इकाई क्या है? ग्लूकोज। स्टार्च की इकाई क्या है? ग्लूकोज।
जटिल अमीनो अम्ल ट्रिप्टोफैन, सबसे जटिल अमीनो अम्ल ट्रिप्टोफैन। नैग और एन, नैग को ही एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन कहते हैं भाई, जो एन ए जी है, एन ए जी को ही एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन कहा जाता है। नहीं, ट्रांसफरेज हाइड्रोजन का ट्रांसफर नहीं करेगी, हाइड्रोजन का ट्रांसफर, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर, ऑक्सीजन का ट्रांसफर, ये रिडॉक्स अभिक्रिया है, तो ट्रांसफरेज नहीं करेंगी। ठीक है, ट्रांस फैट क्या होते हैं? ये जंतुओं से, एनिमल्स जो होते हैं ना बच्चों, एनिमल से जो आपको वसा मिलता है, है एनिमल से जो आपको वसा मिलता है, उस वसा को ट्रांस फैट कहते हैं। उसे ट्रांस फैट, जो एनिमल से वसा मिलता है, जैसे आपको दूध में वसा मिलता है, चीज में वसा मिलता है, जो जंतुओं से वसा मिलता है उसे ट्रांस फैट कहते हैं। बीटा प्लीटेड क्या होती है? बीटा प्लीटेड द्वितीयक संरचना है भाई, पट्टी के रूप में पाई जाती है। जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया लाल शैवाल को कहते हैं, लाल शैवाल को कहते हैं जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया, जिनसे आपको अगार अगार प्राप्त होता है। इन्यूलिन फ्रक्टोज से बना होता है। ऑर्निथीन अमीनो अम्ल है, लिखा तो है, ऑर्निथीन, सिट्रुलिन, गाबा, ये सब अमीनो अम्ल हैं, लेकिन ये ऐसे अमीनो अम्ल हैं जो प्रोटीन संश्लेषण में प्रयुक्त नहीं होते, प्रोटीन संश्लेषण में काम नहीं करते। माल्टोज का अपघटन करने वाली एंजाइम माल्टेज। अरे प्रोटोप्लाज्म में तत्व तो बता दिए ना सारे, फिर पूरा तो प्रोटोप्लाज्म में तत्व जो होंगे वो कोशिका की संरचना में पड़ेंगे ना, जैव अणु में कहां से पड़ेंगे? कोशिका की संरचना में देखेंगे जीव द्रव्य में क्या-क्या मिलेगा। आइसो एंजाइम्स का मतलब है जो अलग-अलग एंजाइम्स हैं, अलग-अलग एंजाइम्स होती हैं, भिन्न एंजाइम्स होती हैं, लेकिन वो सेम अभिक्रिया का उत्प्रेरण करती हैं। ऑर्निथीन, सिट्रुलिन, गाबा ये अमीनो अम्ल में इसलिए नहीं पड़ा क्योंकि ये ऐसे अमीनो अम्ल हैं जो प्रोटीन का निर्माण नहीं करते। इन अमीनो अम्ल को हम मानव कार्यिकी में पढ़ते हैं इसलिए।
अरे अभी भूखे व्यक्ति और खाली भूखा व्यक्ति है या खाने वाला व्यक्ति है, उसमें अभी आपने श्वसन चैप्टर थोड़ी पढ़ा है। ओमेगा थ्री वसी अम्ल होते हैं, हाँ बहुत अच्छे होते हैं। ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, मछलियों से प्राप्त होता है वो। Drying oils, drying of oils का मतलब है हाइड्रोजनेशन ऑफ ऑयल्स ही होता है। जब हम तेल से वसा बनाते हैं उसे ड्राइंग ऑफ ऑयल्स कहते हैं। होम्योस्टेसिस या समस्थापन जो है, होम्योस्टेसिस या समस्थापन का मतलब है शरीर में होने वाले किसी भी परिवर्तन को ना होने देना। शरीर में मान लो तापमान बढ़ा तो उसको वापस कम कर देना, मान लो पीएच परिवर्तित हुआ तो उसको वापस सामान्य ले आना, उसे समस्थापन या होम्योस्टेसिस कहते हैं। हां, अगले टेस्ट में इस चैप्टर से प्रश्न आएँगे, बिल्कुल ये पूरे चैप्टर से प्रश्न आएँगे। कल से आनुवांशिकी पढ़ेंगे, बताया था मैंने, कल से आनुवांशिकी या जेनेटिक्स पढ़ेंगे। सॉलिडिफाइंग एजेंट का मतलब है जो माध्यम को ठोस बना सके, जैसे आइसक्रीम और जेली को गाढ़ा बनाना है, जीवाणु जिस माध्यम पे वृद्धि कर रहा है उसको ठोस बनाना है, उसे सॉलिडिफाइंग एजेंट कहते हैं। प्रोटीन की तृतीयक संरचना, अरे प्रोटीन की तृतीयक संरचना का मतलब है प्रोटीन की ओवरऑल फोल्डिंग। बच्चों प्रोटीन की ओवरऑल फोल्डिंग होगी, उसके आधार पर दो तरह के प्रोटीन्स बताए थे मैंने, ग्लोबुलर प्रोटीन जो जल में घुल जाते हैं और फाइब्रस प्रोटीन जो जल में नहीं घुलते हैं। प्रोटीन का लेवल कम हो जाता है तो शरीर पे फर्क पड़ेगा ना, बिल्कुल पड़ेगा भाई। कोई भी प्रोटीन है वो कौन सा प्रोटीन है उस पर डिपेंड करेगा ना कि शरीर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। जब सामान्य रूप से प्रोटीन शरीर में कम हो जाएगा तो वृद्धि रुक जाएगी, विकास रुक जाएगा, मरम्मत रुक जाएँगे। कॉन्कावेलिन ए बताया है एक तरह का लेक्टिन है। ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन अभी कहां से सवाल पूछोगे बेटा आप? अपन ने श्वसन वाला चैप्टर पढ़ा है क्या जो आप ऑक्सीडेशन फॉस्फोराइलेशन कह रहे हो? मोनोसैकेराइड जल अपघटित नहीं होता लेकिन जल में घुलनशील। अरे जल में घुलनशील कोई भी अणु कब होता है? जब वो हाइड्रोजन बंध बना सकता है। तो मोनोसैकेराइड्स जल के साथ हाइड्रोजन बंध बना सकते हैं, इसलिए जल में घुलनशील होते हैं।
पेप्टाइड बॉन्ड अलग है, अमाइड, अमाइड सी ओ एन एच टू होता है, पेप्टाइड सी ओ एन एच होता है। लेक्टिन क्या होते हैं? लेक्टिन्स ऐसे प्रोटीन्स हैं जो शर्करा के साथ जुड़ जाते हैं। ऐसे प्रोटीन जो शर्करा के साथ जुड़ते हैं उनको लेक्टिन्स कहते हैं, और लेक्टिन्स का सबसे कॉमन उदाहरण कॉन्कावेलिन ए होता है। सरफैक्टेंट क्या होता है? लेसिथिन, फॉस्फोलिपिड था ये लेसिथिन, ये फेफड़ों को फैला के रखता है, फेफड़ों में पृष्ठ तनाव को कम करके उनको फैलाकर फुला के रखता है, ये सरफैक्टेंट है। ठीक है, कौन सा ग्राफ? ये वाला ग्राफ देखना है। तो यहां पर ये अभिक्रिया होती है भाई, ये अभिक्रिया या रिएक्शन का प्रोग्रेस है। यहां पर आपके पास क्षितिज ऊर्जा यानी पोटेंशियल एनर्जी है, क्षितिज ऊर्जा यानी पोटेंशियल एनर्जी हो गई भाई। अब क्या करोगे, क्या है ग्राफ? यहां पर क्रियाधार है रिएक्टेंट्स, और रिएक्टेंट्स किसमें परिवर्तित होंगे? उत्पादक या प्रोडक्ट्स में। ठीक है, यहां पर ये आपके पास रिएक्टेंट्स हैं, अभिकारक, क्रियाधार। ये क्रियाधार उत्पादक में परिवर्तित होंगे, लेकिन तब परिवर्तित होंगे जब एक ये न्यूनतम ऊर्जा ग्रहण कर लेंगे। इसको हम सक्रियण ऊर्जा कहते हैं। ये आपके पास सक्रियण ऊर्जा है, लेकिन ये तब है जब एंजाइम नहीं है। और सर्वाधिक ऊर्जा किसके पास होगी? ये ट्रांजिशन स्टेट। मैंने आपको बताया था जिसकी ऊर्जा सबसे ज्यादा होगी, जिसकी ऊर्जा सबसे ज्यादा होगी वो बहुत कम स्थायी होगा। वो क्या होगा? अस्थायी होगा। वो क्या होगा? अस्थायी होगा। तो रिएक्टेंट्स इस ऊर्जा, सक्रियण ऊर्जा को ग्रहण करेंगे और फिर उत्पादक में परिवर्तित होंगे। अब एंजाइम क्या करती है? एंजाइम इस सक्रियण ऊर्जा को ही कम कर देती है। मतलब एंजाइम के कारण यह सक्रियण ऊर्जा अब कम हो जाती है।
तो ये सक्रियण ऊर्जा कम हो गई, इसका मतलब क्या आ गई? एंजाइम की उपस्थिति। तो एंजाइम जो है वो, ये सब मैं क्लास में बिल्कुल बच्चों देखो कमेंट्स, ये सब हम पढ़ चुके हैं। मैं वही तो कह रहा हूं बच्चों, जो अपन ने सारे टॉपिक्स, अपन ने हर चीज तो कवर कर ली है। अब आप डाउट सेशन में सिर्फ यही पढ़ाओगे सर ये वापस बता दो, ये वापस बता दो, उससे बेहतर है बच्चों आपके पास वीडियोस उपलब्ध हैं। ज्यादा समय कुछ अच्छा सवाल, कुछ अच्छे प्रश्न आप पूछना चाहेंगे, इसीलिए डाउट सेशन करते हैं। अब एक टॉपिक सर ये वापस बता दो, ये सब चीजें मैंने बता दी थी बेटा, ठीक है। तो ये जंतु सीमेंट में कोलेजन जंतु सीमेंट का उदाहरण होता है, हायालुरोनिक अम्ल जो होता है वो भी जंतु सीमेंट का उदाहरण होता है। बहुत सारे, डिपेंड करता है ऑप्शंस कौन से हैं। जंतु सीमेंट का मतलब है जो दो कोशिकाओं को जोड़ के रखे। तो संयोजी उत्तकों में आपको कोलेजन मिलता है, वो भी एक जंतु सीमेंट है। हायालुरोनिक अम्ल मिलता है, वो भी एक जंतु सीमेंट है। वो ऑप्शन के बेसिस पे डिसाइड करना पड़ता है भाई। आरडीएस क्या होता है? रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। जिन बच्चों में लेसिथिन नहीं बनता, जिन बच्चों के फेफड़ों में सरफैक्टेंट या लेसिथिन नहीं बनता, उनके फेफड़े पिचके हुए रहते हैं, सांस लेने में तकलीफ आती है उन बच्चों को, वो बीमारी है रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। सेल्यूलोज क्यों नहीं भाई? सेल्यूलोज में हेलिकल संरचना नहीं है ना, स्टार्च में कुंडलित संरचना थी, इसलिए वो आयोडीन के साथ जुड़ सकता है। सिल्क फिब्रोइन फाइब्रस प्रोटीन है। प्रोस्थेटिक समूह का उदाहरण हीम समूह। एब्रिन, रेजिन, ये सब द्वितीयक उपापचयक हैं। द्वितीयक उपापचयिक, एब्रिन, राइसिन, ये सब ड्रग्स होती हैं एक प्रकार की, और ये द्वितीयक उपापचयक हैं। कोलेस्ट्रॉल कहां पाया जाता है? कोलेस्ट्रॉल रुधिर में पाया जाता है, यकृत में पाया जाता है। कोलेस्ट्रॉल स्टेरॉइड हार्मोन्स का निर्माण करता है, कोशिका प्लाज्मा झिल्ली की द्रव्यता को बनाए रखता है। मसल्स में लिपिड का निर्माण नहीं होता भाई, वसा एडिपोज उत्तक होते हैं उसमें, मसल्स में कहां पे वसा बनाओगे आप? एरोमेटिक अमीनो अम्ल तीन हैं, एरोमेटिक अमीनो अम्ल फिनाइल एलेनिन, टायरोसिन, ट्रिप्टोफैन। अरे बायोलॉजिकल मिडिल मैन अलग अलग जगह यूज होता है भाई, ऐसे थोड़ी यूज होते हैं भाई, अलग अलग है। बायोलॉजिकल मिडिल मैन, एक कोशिका में मिडिल मैन क्या होता है? गोल्जी संकुल होता है। बायो, कोई अभिक्रिया में मिडिल मैन क्या होगा? एंजाइम होगी, क्योंकि वो अभिक्रिया का उत्प्रेरण कर रही है। तो डिपेंड करता है ना मिडिल मैन किसके संबंध में पूछ रहे हो सवाल। बेनेडिक्ट टेस्ट एक टेस्ट होता है शर्करा के की पहचान के लिए। शर्करा की पहचान करनी है, कार्बोहाइड्रेट्स की पहचान करनी है, उसकी पहचान के लिए किया गया टेस्ट बेनेडिक्स या फेलिंग्स टेस्ट कहलाता है।
सेल्यूलोज का पाचन क्यों नहीं होता? सेल्यूलोज का पाचन करने वाली एंजाइम हमारे शरीर में नहीं मिलती। सेल्यूलोज के पाचन के लिए सहजीवी जीवाणु चाहिए होते हैं, वो सहजीवी जीवाणु हमारे अंदर नहीं मिलते। आरडीएस को कैसे दूर कर सकते हैं? लेसिथिन, सरफैक्टेंट डालकर। कायरल कार्बन का मतलब ऐसा कार्बन जिसके चारों समूह अलग अलग हों, ऐसा कार्बन जिस ज, जिसकी चारों वैलेंसीज अलग अलग रासायनिक समूह से जुड़ी हुई हों, उसे कायरल कार्बन कहते हैं। यार किरैल कार्बन आप सवाल पूछ रहे हो यार बच्चों, कमाल है। अरे अल्फा हेलिक्स संरचना होती है, अल्फा हेलिक्स एक संरचना होती है प्रोटीन में। अल्फा हेलिक्स कोई प्रोटीन का उदाहरण थोड़ी है, अल्फा हेलिक्स प्रोटीन की एक संरचना है, द्वितीयक संरचना। एलोस्टेरिक मॉड्यूलेटर का मतलब है ऐसे यौगिक जो एंजाइम के एलोस्टेरिक क्षेत्रों पे जुड़ते हैं, ऐसे यौगिक जो एंजाइम के एलोस्टेरिक क्षेत्र पर जुड़ते हैं उन्हें एलोस्टेरिक मॉड्यूलेटर कहते हैं। अच्छा, ग्लूकोज में कितने कायरल कार्बन? अच्छा है, देखो बेटा ग्लूकोज में पांच और चार क्रमशः होते हैं। देखो जब लीनियर चेन होती है तो पांच हैं, और जब वलय बनाओगे तो चार किरेल कार्बन मिलेंगे। फाइब्रस आकार है, फाइब्रस का मतलब है रेशा, उसका शेप है प्रोटीन का। ग्लोबुलर का मतलब है गोलाकार प्रोटीन है, फाइब्रस मतलब रेशे के रूप में प्रोटीन है। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट अमीनो अम्ल का अलग अलग होगा। डेक्स्ट्रिन क्या होता है? डेक्स्ट्रिन एक कार्बोहाइड्रेट होता है भाई सीमा जी। डेक्स्ट्रिन भी एक समबहुलक, एक पॉलीसैकेराइड होता है जो ग्लूकोज से बना होता है। टर्नओवर नंबर, टर्नओवर नंबर का मतलब होता है एंजाइम प्रति सेकंड प्रति मिनट कितने क्रियाधार को उत्पादक में परिवर्तित करती है। बहुत धन्यवाद बेटा, बहुत अच्छा, thank you बेटा, सब समझ आ रहा है, बहुत अच्छी बात है बेटा। किताब आप बिल्कुल थोड़ा मेहनत, बिल्कुल मेहनत करता रहा करो, नोट्स पढ़ने के बाद एनसीईआरटी पढ़ लिया करो, बिल्कुल सही। नोट्स तो बेटा जो मैंने आपको पीडीएफ देता हूं ना उसी से बनाने पड़ेंगे, जो मैं आपको बोर्ड पे लिख देता हूं वही नोट्स हैं, वही लॉन्ग नोट्स कहो शॉर्ट नोट्स कहो, जैसा कहना चाहते हो उसको कह सकते हो, लेकिन जो जो मैंने पीडीएफ आपको दे दी है उसको अच्छी तरह पढ़ लो, उसके बाद एनसीईआरटी से पढ़ लो, एनसीईआरटी के कुछ बिंदु हैं वो आप मेरे पीडीएफ में ऐड कर दिया करो, बस। हाँ बहुत अच्छी बात है बेटा, शाबाश।
अरे स्यूडोमोनास यहाँ कहाँ पढ़ेंगे भाई स्यूडोमोनास के बारे में? स्यूडोमोनास एक जीवाणु है, यहाँ कहाँ पढ़ाऊँगा जैव अणु में अभी तक? शैपरॉन्स अभी बताया मैंने शुरुआत, देखो डाउट सेशन में भी मैंने अभी शैपरॉन्स के बारे में यहाँ बताया था अभी मैंने। वापस वही प्रश्न पूछ रहे हो यार, शैपरॉन्स का मतलब है एक ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो अन्य प्रोटीन्स को घुमाने में, फोल्ड करने में मदद करते हैं। नहीं, प्रोटीन्स में अमीनो अम्ल केवल पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़े होंगे। पेप्टाइड बॉन्ड प्राथमिक संरचना में केवल पेप्टाइड बॉन्ड। बहुत धन्यवाद सुमिता जी, बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, थैंक यू. हाँ, जो मैं बोर्ड पे लिखता हूँ ना वो नोट्स काम आएँगे, उस एक सवाल भी बाहर नहीं जाएगा उससे। लेकिन आप लोग डाउट्स में भी वही चीज वापस पूछ रहे हो जो मैंने बता दी, वही चीज वापस सर, वापस ग्राफ, सारे ग्राफ अपन ने पढ़ लिए थे बच्चों। आज बताऊँ, आज मैं आज को मजा नहीं आया मुझे, मुझे लगा कुछ अच्छे प्रश्न लेकर आओगे, रिवीजन करोगे, आप बताओगे सब, आप वही चीज सर ये वापस बता दो, फॉस्फोलिपिड की संरचना वापस बता दो, फॉस्फोलिपिड की संरचना वापस बता दो सर, ग्लूकोज की संरचना वापस बता दो, एंजाइम के ग्राफ वापस बता दो। वापस बताने में बच्चों थोड़ी तो मेहनत आपको करनी चाहिए ना। मैंने आपको कहा था चैप्टर पूरा अच्छी तरह पढ़ के आना। अभी तक भी आधे बच्चे ये मैसेज कर रहे हैं सर हमने एनसीईआरटी नहीं ली है, तो बेटा लेनी पड़ेगी ना एनसीईआरटी तो, नहीं तो एनसीईआरटी गूगल पे डाउनलोड कर लो, फ्री में किताब डाउनलोड कर लो बच्चों। थोड़ी मेहनत आप करोगे, मैंने आपको हमेशा बताया। आप एक चीज मुझे बताओ, आप मुझे एक चीज बताओ कि आपका जब नीट का पेपर होगा तो उसमें मैं आपके साथ बैठूँगा क्या? नीट का पेपर मैं आपको सब मेहनत सब कर लेंगे अपन, लेकिन नीट का पेपर तो आपको खुद को देना है या आप मेरे को साथ में बिठाकर बोलोगे सर मेरा पेपर भी आप सॉल्व कर दो? कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी ना बच्चों अपन को। सर आप, सर आप एक काम करो सर, आप एनसीईआरटी की लाइन भी बता दिया करो यहाँ पर बच्चा। ऐसे पढ़ाई करोगे क्या जीवन में? नीट ऐसे क्लियर करोगे क्या? कितने क्लास में हो? नर्सरी कौन सी क्लास में आ गए हो बच्चों? नीट कैसे क्लियर करोगे? मेहनत करके करोगे ना। एग्जाम नीट के पेपर में मैं बैठूँगा क्या आप लोगों के साथ में? नहीं ना। थोड़ी तो मेहनत, थोड़ी तो शिद्दत अपन में होनी चाहिए ना पढ़ने के लिए। सर एनसीईआरटी की लाइन, एक एक लाइन समझा दिया करो वापस, तो आप क्या करोगे बच्चों जीवन में फिर? ठीक है, काम और आदि प्रश्न इतने सर, वो सर उस घर में वो एक तेल का डब्बा है सर, उसमें कैसे पहचानेंगे कौन सा तेल है? तो बताया था ना बेटा पूफा वाला सिस्टम। ग्लूकोज किससे मिलकर बना होता है? अरे यार ग्लूकोज तो बेटा सबसे सरलतम कार्बोहाइड्रेट है ना, सबसे सरलतम कार्बोहाइड्रेट है। और जिसने भी अभी तक एनसीईआरटी नहीं ली है तो मजाक कर रहे हो क्या आप? तैयारी कैसे करोगे भाई? सर एनसीईआरटी नहीं है हमारे पास, तो ले ओ, एनसीईआरटी तो लानी पड़ेगी ना बच्चों, बिना एनसीईआरटी तो कैसे काम करेगा? मैं तो सब पढ़ा दूँगा लेकिन एनसीईआरटी की रीडिंग तो मारनी पड़ेगी ना एक बार। टारगेट के स्टूडेंट्स हो अब आप लोग, छोटे स्टूडेंट थोड़ी हो, दसवीं से ग्यारहवीं में थोड़ी आए हो।
हाँ NCERT finger tips, MTG finger tips objective सवाल वाली किताब है, बिल्कुल वही वाली किताब है। पढ़ के याद होंगे भाई। सर कैसे याद रखेंगे इनहिबिटर? तो पढ़ोगे ना बेटा, एक चीज को दस बार पढ़नी पड़ेगी तब याद होगा, बिल्कुल याद होगा, मेहनत करनी पड़ेगी तब याद होगा। लिपिड में सेल मेम्ब्रेन तो आगे पढ़ेंगे संजना जी। प्लाज्मा झिल्ली होती है ना, कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली में वसा होता है और कोशिका झिल्ली में सबसे अधिक मात्रा में फॉस्फोलिपिड्स होते हैं, कुछ मात्रा में ग्लाइकोलिपिड्स होते हैं। तो ये प्लाज्मा झिल्ली के वसा अपन कोशिका की संरचना में पढ़ेंगे। बहुत अच्छी बात है, तीन से चार बार एनसीईआरटी पढ़ी है, बहुत अच्छी बात है भाई। लेमन ग्रास ऑयल एक प्रकार का तेल है भाई, पादपों से मिलता है। सरलतम अमीनो अम्ल ग्लाइसिन बता दिया भाई। गोंद किससे बने होते हैं? गोंद बनते हैं कार्बनिक यौगिकों से बनते हैं भाई। गम्स जो हैं, गोंद जो हैं, टर्पिनॉइड से, कार्बन यौगिकों से बनते हैं। एनसीईआरटी कोई भी साल के लो भाई, इस साल की लो, पिछले साल की लो, उससे पिछले साल की लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। लास्ट के दो तीन सालों में से कोई भी एनसीईआरटी ले सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आरबीएसई की बुक, अरे आरबीएसई का सिलेबस भी एनसीईआरटी का सिलेबस ही है। अरे वाह क्या बात है, बहुत अच्छा। प्रैक्टिस क्वेश्चंस के लिए मैंने बता दिया था बच्चों, एमटीजी फिंगर टिप्स की बुक आती है, वो ले सकते हो। बिग फोर क्या होते हैं? Big four carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen. हाँ चलो कोई तो नई चीज पूछ रहा है आज। ये बिग फोर एलिमेंट जो है ना, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ये आपके पास बिग फोर हैं। ये चार तत्व हैं जो सबसे ज्यादा काम आते हैं जैव अणुओं में, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। यही तो। स्टेरॉइड्स क्या होते हैं? स्टेरॉइड्स व्युत्पित वसा हैं। ये कोलेस्ट्रॉल एक स्टेरॉइड है, व्युत्पित वसा होते हैं, कोलेस्ट्रॉल से बनते हैं। फैटी एसिड्स एंड लिपिड्स में क्या अंतर है? अरे लिपिड, लिपिड के अंदर वसीय अम्ल आते हैं, फैटी एसिड सरल वसा के उदाहरण है भाई। सरल जो वसीय अम्ल है वो सरल वसा के उदाहरण है। आप बोलोगे सर घी, तेल और वसा में क्या अंतर है? तो वसा, वसा के अंदर अपन ने सरल वसा लिखी थी ना, सरल वसा में अपन ने पढ़ा था। लेटेक्स क्या होता है? पादपों से मिलता है। अभी कहां पढ़ना है लेटेक्स बेटा? बहुत अच्छा। प्राइमरी स्ट्रक्चर का एग्जाम्पल हीमोग्लोबिन। अरे क्रोमोप्रोटीन का मतलब है जिसमें रंग होता हो, क्रोमोप्रोटीन, क्रोम का मतलब होता है रंग, तो हीमोग्लोबिन लाल रंग का होता है ना, तो उसको क्रोमोप्रोटीन भी कहते हैं, ठीक है।
टाइम टेबल तो हर बेटा पढ़ना पड़ेगा ना। टाइम टेबल में तो यह है सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि जो क्लास में पढ़ाया जा रहा है, सबसे पहले सुन लो, जो क्लास में पढ़ाया जा रहा है वो तो रेगुलर पढ़ना है, उतना तो समय फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, क्लास में जो चल रहा है वो जरूर पढ़ना है। तो अगर बायोलॉजी में जैसे अपन ने क्लास पढ़ी, उसको आपने वापस रिवाइज करने में एक घंटा आपको लगा, तो एक घंटा तो आपको रेगुलर क्लासरूम का देना है। उसके अलावा एक से डेढ़ घंटे आपको पुराने टॉपिक्स को रिवाइज करने में देने हैं। जैसे आज की क्लास, जैसे कल से अपन नया चैप्टर चालू करेंगे, तो कल से नया चैप्टर चालू करेंगे तो वो आपको रेगुलर पढ़ना है, एक घंटा का समय उसको देना है। उसके बाद जैसे जैव अणु अपन पढ़ चुके हैं, उस चैप्टर को भी रिवाइज करना है, तो एक घंटा उसके लिए निकालना है। तो बायोलॉजी के लिए आपको दिन के दो या से ढाई घंटे अभी निकालने हैं। एक घंटा तो आपको जो लाइव क्लास चल रही है, जो रेगुलर टॉपिक चल रहा है, उसमें देना है। उसके बाद एक से डेढ़ घंटे का सम, समय जो है वो आपको पुराने टॉपिक को रिवाइज करने में लगाना है। ये सेम सिस्टम फिजिक्स के साथ भी, केमिस्ट्री के साथ भी करना है। तो आपके पास लगभग दो दो घंटे की, करीब करीब आपको छह से सात घंटे की सेल्फ स्टडी तो करनी ही पड़ेगी। भाई पाँच घंटे की तो क्लास हो जाती है आपकी सुबह साढ़े आठ से डेढ़ बजे तक, उसके अलावा आपको, उसके अलावा छह से सात घंटे आपको सेल्फ स्टडी के लिए देने चाहिए। न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड में डिफरेंस आणविक जैविकी में बताऊँगा ना। Purine, pyrimidines, nucleotide, nucleoside, DNA, RNA, मैंने कहा ना कब बताऊँगा मैं, जब आणविक जैविकी पढ़ेंगे। मैंने बताया थोड़ी अभी न्यूक्लिक अम्ल, तो वही प्रश्न आप वापस पूछ रहे हो भाई। मैंने कहा ये आणविक जैविकी में पढ़ेंगे, रिकॉर्डेड वीडियोस है ना आप लोगों के पास, उसमें आणविक जैविकी में न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड, प्यूरिन, पिरिमिडीन सब बता दिया। पढ़ सकते हो भाई, जो पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो। ग्लाइडिन नहीं, ग्लूटिन प्रोटीन होता है। ग्लूटिन प्रोटीन जो अनाज में मिलता है, गेहूँ में, गेहूँ में, बाजरा, मक्के, इनमें ग्लूटिन नाम का प्रोटीन मिलता है। सेल्यूलोज का क्या घटक? अरे सेल्यूलोज ग्लूकोज से बना है भाई, बीटा ग्लूकोज से। बार बार रिवीजन करने के लिए मेरे नोट्स पढ़ने जरूरी है। एनसीईआरटी तो आप दो या तीन बार रीडिंग मार लिया करो, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हर चीज उसमें है। हाँ बिल्कुल सही। ट्राइग्लिसराइड क्या होता है यार, कमाल सवाल पूछ रहे हो प्रवीण जी। ट्राइग्लिसराइड्स क्या था यार? एस्टर्स, वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल को जोड़कर जो आप एस्टर बनाते हो उसे ही तो ट्राइग्लिसराइड्स कहते हैं। घी और तेल, फैट और ऑयल्स ट्राइग्लिसराइड्स थे ना बच्चों। कैसे?
हेलिक्स और प्लीटेड संरचना है बेटा। हेलिक्स कुंडलित संरचना होती है, प्लीटेड चपटी संरचना होती है। तो कुछ प्रोटीन हेलिक्स संरचना दर्शाते हैं, जैसे केराटिन प्रोटीन है। कुछ प्रोटीन्स होते हैं वो पट्टियों वाली प्लीटेड संरचना दिखाती हैं। अरे अलग अलग प्रकार के तेल होते हैं ना, क्या बहुत सारे तेल होते हैं। अब सवाल देखो आप, सर सर कौन सा तेल सर पे लगाएँ सर, कौन सा तेल शरीर पे लगाएँ सर, क्या काम मजे ले रहे हो यार आप लोग आज। पामिटिक अम्ल 16 कार्बन का वसीय अम्ल है और स्टीयरिक अम्ल 18 कार्बन का वसीय अम्ल है। बताया था ये भी चीज, बताया था ना आपको, 16 कार्बन का वसीय अम्ल होता है पामिटिक अम्ल। क्या संरचना होगी इसकी? C H three C H two C O O H, ये पामिटिक अम्ल है। 18 कार्बन का वसीय अम्ल है स्टीयरिक अम्ल। ये संतृप्त हैं या असंतृप्त हैं? संतृप्त हैं या असंतृप्त हैं? एकल बंध हैं, संतृप्त वसीय अम्ल हैं भाई। म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स क्या होते हैं? म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स ऐसे विषम पॉलीसैकेराइड्स हैं, हेटेरोपॉलीसैकेराइड्स हैं जो जल या प्रोटीन के साथ बंध बनाते हैं। प्रोटीन सिंथेसिस कहां होता है? राइबोसोम्स पर। एक कोशिका में जहां जहां पर राइबोसोम्स होंगे वहां वहां पर प्रोटीन संश्लेषण होता है। ठीक है बच्चों, बाकी तो कोई जो कमेंट्स हैं भाई। प्राइमरी संरचना का मतलब है प्रोटीन में अमीनो अम्ल की संरचना। जो प्रोटीन है, प्रोटीन में अमीनो अम्ल की जो श्रृंखला होती है जिसमें पेप्टाइड बंध शामिल होते हैं, उससे अपन प्राथमिक संरचना कहते हैं। बीटा हेलिक्स में कौन से बॉन्ड होंगे? अल्फा हेलिक्स हो, बीटा हेलिक्स हो, सब में हाइड्रोजन बंध होंगे हेलिक्स में। एंजाइम का क्रियाशील तापमान मैंने बताया ना बेटा, 20 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य एंजाइम काम करती हैं। अब अलग-अलग एंजाइम से अलग-अलग तापमान पर, पर 20 से लेकर 35 degree centigrade. Arachidonic acid important क्यों है? एराकिडोनिक अनिवार्य अमीनो अम्ल है ना बेटा, यह अपने शरीर में बनता ही नहीं है, तो इसलिए भोजन से लेना पड़ता है। और आगे चलकर मैंने कहा था यह प्रोस्टाग्लैंडिन्स भी बनाता है। प्रोस्टाग्लैंडिन्स किससे बनते थे? एराकिडोनिक अम्ल से।
हाँ बिल्कुल केएम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। किसके? एंजाइम उत्प्रेरण से। ह्यूमन हीमोग्लोबिन में चार श्रृंखलाएँ होती हैं बेटा, दो अल्फा और दो बीटा श्रृंखलाएँ, चार। बहुत बहुत धन्यवाद चिंकित सेन जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सिल्क फिब्रोइन रेशम में पाया जाता है, मकड़ी के जाले में रेशम में जो प्रोटीन पाया जाता है वो फिब्रोइन। अरे एंजाइम्स की पीएच अलग अलग होगी ना। आज पेप्सिन एंजाइम है, अमाशय में काम करती है, वो अम्लीय पीएच पर काम करेगी। लार में जो पीएच, लार में जो एंजाइम है वो 6.8 पीएच पे काम करेगी। अलग अलग पीएच पर काम करेगी ना अलग अलग एंजाइम्स। एडिनिन क्या है? एडिनिन एक प्यूरिन है जो अपन न्यूक्लिक अम्ल में पढ़ेंगे भाई। ठीक है बच्चों, चलो अब तो बढ़िया बढ़िया, thank you बच्चों, thank you Vimla जी, बहुत बहुत धन्यवाद। नॉन कंपेटिटिव इनहिबिशन को हम कम कैसे कर सकते हैं? देखो अभिकारक सांद्रता बढ़ा के तो कम नहीं कर सकते, उसको तो फिर अपन जो संदमक है उसको उसको हटाकर ही नॉन कंपेटिटिव इनहिबिशन को कम कर सकते हो। सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेस एंजाइम होती है, उसका संदमक होता है मैलोनेट और उसका अभिकारक होता है सक्सीनेट। लेसिथिन की संरचना बता दूँ। देखो बेटा, लेसिथिन की संरचना में मैंने बताया था ग्लिसरॉल होता है, ये रहा C H two, C H, C H two, दो वसीय अम्ल होंगे, ये पहला वसीय अम्ल, ये दूसरा वसीय अम्ल, ठीक है, फिर फॉस्फेट समूह जुड़ेगा ना एक, फिर एक नाइट्रोजन यौगिक है। ये मेरे पास किसका संरचना भाई? लेसिथिन की। तो लेसिथिन में आपके पास ये ग्लिसरॉल था, ये एक और दो वसीय अम्ल हैं, ये फॉस्फेट समूह है और ये एक नाइट्रोजन यौगिक है। ये फॉस्फोलिपिड की संरचना है लेसिथिन की। स्टार्च का अपघटन कौन सी एंजाइम करती है? Alpha amylase. Alpha amylase enzyme होती है, टाइलिन एंजाइम होती है जो स्टार्च का अपघटन करती है।
ठीक है भाई, सरलतम अमीनो अम्ल टायरोसिन नहीं होता भाई, गलत दे रखा है ना, वो एरर होगा भाई। सरलतम अमीनो अम्ल ग्लाइसिन होता है बेटा। ठीक है बेटा, ठीक है बच्चों, चलो फिर I hope आप जैव अणु अच्छी तरह से क्लियर कर लिया होगा, अच्छी तरह से पढ़ लिया होगा। फिर डाउट हो तो फिर वीडियो देख लेना एक बार, बट पेंडिंग मत रखना बच्चों। कल से मैं बता रहा हूं और मजा आएगा, कल से हम आनुवांशिकी पढ़ेंगे, जेनेटिक्स। ठीक है, तो जेनेटिक्स की संरचना कल से हम पढ़ेंगे। जेनेटिक्स इंपॉर्टेंट टॉपिक है, न्यूमेरिकल्स आते हैं, तीन से चार प्रश्न जेनेटिक्स के आएंगे आएंगे नीट में। ठीक है भाई, सुक्रोज को टेबल शुगर क्यों कहते हैं? घर में जो चीनी खाते हो ना आप, तो घर में शक्कर टेबल पे रखते हो, तो वो टेबल पे रखते हैं घर पे शक्कर, इसलिए सुक्रोज को टेबल शुगर कहते हैं। सल्फा ड्रग्स में पैरा अमीनो बेंजोइक अम्ल नहीं होता बेटा, पैरा अमीनो बेंजोइक अम्ल फोलिक अम्ल बनाने के लिए चाहिए। तो sulpha drugs para amino benzoic acid को हटा देती हैं, वो प्रतिस्पर्धा पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड से करती हैं, तो पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड जुड़ नहीं पाता, फोलिक अम्ल नहीं बन पाता। किस कारण? सल्फा ड्रग्स के कारण। बीटा हेलिक्स और अल्फा हेलिक्स की संरचना में अंतर था, मैंने बताया था दो। अल्फा हेलिक्स में इंट्रा अंतरा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बंध होते हैं, बीटा प्लीट्स में अंतर मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बंध होते हैं। बताया था, वापस देखो नोट्स जाकर, वापस नोट चेक करो, वीडियो चेक करो, ये तो बता दिया भाई मैंने सब। थेराप्यूटिक एजेंट का मतलब है ऐसे कोई प्रोटीन जो किसी बीमारी के उपचार में काम करते हो। थेराप्यूटिक का मतलब उपचार में काम करने वाले प्रोटीन्स। पढ़ेंगे आगे, बहुत सारे टॉपिक्स में पढ़ेंगे आगे। लेसिथिन क्या है भाई? अबे तेरी, लेसिथिन क्या है यह प्रश्न पूछा है आप लोगों ने, क्या बात है यार। अरे फॉस्फोलिपिड होता है भाई लेसिथिन, लेसिथिन फॉस्फोलिपिड है। ब्रेन शुगर होती है गैलेक्टोज। गैलेक्टोज ब्रेन शुगर क्यों है? क्योंकि गैलेक्टोज जो है वो मस्तिष्क में संरचना बनाने में काम करती है, इसीलिए उसको ब्रेन शुगर कहते हैं। अरे वाह भाई, सर मैंने तो जेनेटिक्स के बच्चे मैंने करें सर हमने तो जेनेटिक्स का रिकॉर्डेड वीडियोस देख लिया, नोट्स भी बना लिए, क्या बात है यार, बहुत अच्छा। सर्वाधिक मीठा जो होता है वो सैकरीन होता है भाई, सैकरीन बहुत मीठा होता है, पर क्यों पढ़ना है चीजें। ठीक है बच्चों, बायो के शॉर्ट नोट्स मैंने कहा ना, शॉर्ट नोट्स बना दो, लॉन्ग नोट्स बना दो, बनेंगे पीडीएफ से ही बना लो भाई, जैसा आपको सही लगे।
स्लरी का मतलब क्या होता है? स्लरी का मतलब है बेसिकली ग्रेवी। जब आप किसी भी जीवित उत्तक को उसको ट्राइक्लोरोएसिटिक अम्ल में मिलाओगे ना, उसको घुमाओगे, तो उससे जो पेस्ट बनता है ना, थिक पेस्ट, उसको स्लरी कहते हैं। ठीक है भाई, चलो फिर। बीएससी का अलग कोर्स है ना बेटा, बीएससी नर्सिंग का अलग सिस्टम है। चलो बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा। जेनेटिक्स का वीडियोस देख लिया आप लोगों ने, क्या बात है, क्या बात है भाई। जेनेटिक्स के नोट्स, जेनेटिक्स के वीडियोस भी देख लिए क्या आप लोगों ने? अरे वाह, बहुत अच्छी बात है। अरे ललित जी मजा आ रहा है, चलो बहुत अच्छी बात है भाई, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, ठीक है। चलो फिर हीमोलिम्फ क्या होता है? कीट होते हैं ना बच्चों, कीट, जैसे कॉकरोच है, तो कीट या कॉकरोच का जो रुधिर होता है उसको हीमोलिम्फ कहते हैं, उसको हीमोलिम्फ कहते हैं। ठीक है, नोट्स सर जरूरी है बेटा, मैंने कहा ना पीडीएफ जो मैं दे रहा हूं ना वो नोट्स जरूरी है। अब उसको आप लॉन्ग नोट्स कहो, उसको आप और शॉर्ट नोट्स बनाना चाहो वो आप कर सकते हो, लेकिन जो मैंने बता रखा है उतना तो पढ़ना ही है। अरे कोई दिक्कत नहीं है, मार्क्स की चिंता नहीं करनी है, मार्क्स धीरे धीरे इंप्रूव हो जाएंगे भाई। बीएएमएस क्या होता है? आयुर्वेद के लिए होता है बेटा। बीएएमएस जो है ना वो आयुर्वेद मेडिसिन के लिए बैचलर डिग्री होती है, उसके लिए भी नीट देना जरूरी है। ठीक है, उसके लिए भी नीट देना जरूरी है। चलो भाई, बहुत बहुत धन्यवाद, अच्छे अच्छे कमेंट्स कर दिए लास्ट में तो आप लोगों ने, बहुत बहुत धन्यवाद भाई। आप लोग ऐसे अच्छा बोलते रहोगे और मेहनत करते रहेंगे हम लोग भी यार, और बहुत अच्छा रिजल्ट देना है मिलकर। ठीक है, ऑफलाइन में तो मैंने बहुत रिजल्ट दिए हैं, ऑफलाइन में तो हम लोगों ने A I R fifty, sixty, seventy बहुत स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करवाया है। ऑनलाइन में मजा आएगा, अब ऑनलाइन पढ़ो, मेहनत करो और रिजल्ट देंगे जब मजा आए। एक्टिवेटर का मतलब है बेटा जो कोई चीज को उत्तेजित करे, किसी की क्रिया को बढ़ाए, उसे एक्टिवेटर कहते हैं। एपो एंजाइम का मतलब प्रोटीन भाग बेटा, एंजाइम का जो प्रोटीन भाग है उसको एपो एंजाइम कहते हैं ना। हीमोसील तो गुहा होती है विकास जी, जंतु जगत में बताऊंगा। हीमोसील तो एक गुहा को कहते हैं, अभी यहां नहीं पढ़ेंगे। ठीक है भाई, चलो भाई फिर बहुत हो गया, अब तो कोई दिक्कत नहीं है। धन्यवाद जितेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बीयूएमएस यूनानी मेडिसिन होती है भाई, ये भी, इसके लिए भी नीट देना जरूरी है।
ऑफलाइन कब से शुरू होगी? ऑफलाइन देखो भाई, रजिस्ट्रेशन तो चालू है, और ऑफलाइन में क्या है बच्चों, उत्कर्ष में लिमिटेड सीट्स है, बहुत ज्यादा सीट्स तो है नहीं। एक बैच में बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स ऑफलाइन में नहीं होंगे। ऑनलाइन में तो हम कितने भी स्टूडेंट्स पढ़ा सकते हैं, हजारों की संख्या में, पच्चीस तीस हजार स्टूडेंट्स हैं ऑनलाइन तो। लेकिन ऑफलाइन जो है ना बच्चों, ऑफलाइन में लिमिटेड सीट्स हैं। तो अगर ऑफलाइन में आके पढ़ना चाहते हो, सामने ऐसे आंखों में आंखें डाल के पास में बैठकर, तो रजिस्ट्रेशन चालू है बेटा, बता दोगे। ठीक है भाई, चलो बहुत बहुत धन्यवाद, अच्छा लगा, बढ़िया आया। शुरुआत में मजा नहीं आया मेरे को आज यार, अंदर से ना मेरे को लगा दादा अच्छा प्रश्न पूछते आज आप, आपने तो वही टॉपिक सर वापस बता दो, वापस बता दो। आहा क्या था भाई, हाँ ये हुई ना बात, ए I R first, शाबाश इंकी जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी सुमित्रा जी, शाबाश, बिल्कुल। ऑफलाइन कब स्टार्ट होगा पता नहीं भाई, सरकारी निर्देश के अनुसार हो सकता है पंद्रह जुलाई के बाद, पता नहीं बेटा अभी तो कुछ, ये तो अब डेट तो सरकार डिसाइड करेगी ना, पर रजिस्ट्रेशन चालू है। बीटा हेलिक्स बीटा प्लीटेड अलग होते हैं भाई, हेलिक्स अलग प्लीटेड अलग। होल्डिंग फर्स्ट प्लेस का मतलब पहला, सबसे मुख्य, सबसे प्रमुख। एम्स के लिए कितने मार्क्स चाहिए बेटा, वो पेपर आने के बाद डिसाइड होता है। जब पेपर आता है, कट ऑफ निकलती है, तब पता चलता है एम्स के लिए कितने नंबर चाहिए। नीट का फॉर्म अभी तक नहीं आया, हमको कोई डेट नहीं मालूम, अभी तक नीट का कोई अपडेट ही नहीं आया, एनटीए ने कोई अपडेट ही नहीं दिया है। चलो बच्चों, चलो फिर बहुत बहुत धन्यवाद, कल मुलाकात होगी नए चैप्टर के साथ, धन्यवाद।